नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं VDO RE EXAM को लेकर कुछ आपके महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके बाद फिर चर्चा करेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं जो भी आपने महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे हैं तो उनका जवाब देने का प्रयास करता हूं। दोस्तों पहला जो प्रश्न पूछा है वो पूछा है आ, अंकुल कुमार जी ने। ये कहते हैं सर मेरा रिजल्ट 25 जून को आया था तो मेरा ट्रिपल सी चल जाएगा क्या? भैया आपका ट्रिपल सी जो है बिल्कुल 100% चलेगा, ठीक है, क्योंकि 29 जून 2018 के दिन भी अगर आपका ट्रिपल सी आ गया होता तो भी चल जाता, ठीक है, और आपका 25 जून को आ चुका था तो आपका बिल्कुल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों अगला कमेंट लेते हैं सचिन कुमार जी का। ये कहते हैं respected sir good morning, good morning, this exam was last my last attempt, यानी कि इनका जो ये एग्जाम था लास्ट अटेम्प्ट था। और ये कहते हैं कि I appeared in second shift of 26 June, I scored only 78, यानी कि ये कहते हैं कि इनका 78 है प्रश्न कुल मिलाकर। 78 का मतलब दोस्तों हो गया इनका जो है आपका 156 नंबर हो गया, ठीक है, इनका नंबर हो गया 156। तो ये कहते हैं कि सर क्या मेरा डीवी के लिए कॉल आएगा? सचिन जी आपको बता दूं मैं, भाई देखिए आपका इसमें सिलेक्शन होना थोड़ा मुश्किल लग रहा है मुझे, क्योंकि 78 जो क्वेश्चन है अगर आप सामान्य कैटेगरी में हैं तो भैया फिर आपका नहीं होना इसमें, ठीक है। भाई देखिए आप झूठी उम्मीद लगाकर बैठें उससे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आपका स्कोर जो है काफ़ी कम है और आप वैसे भी यूआर कैटेगरी में होंगे जहाँ तक मुझे लग रहा है, सचिन कुमार पांडे जी, ठीक है। तो देखिए माफ़ी चाहता हूँ कि आपका इसमें जो है होना मुश्किल है। देखिए मैं ये तो नहीं कहता कि बिल्कुल नहीं होगा, 100% नहीं होगा, ऐसा मैं कहने वाला कौन होता हूँ, ठीक है, ये कहने का मुझे कोई हक नहीं है। पता नहीं इंसान की किस्मत कब कहाँ पलट जाए कुछ पता नहीं होता, ठीक है। बाकी मुश्किल है ये कह सकता हूँ, इम्पॉसिबल है ये नहीं कह सकता मैं, ठीक है, क्योंकि जब तक परिणाम ना आ जाए तब तक आपको आखिरी उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। कभी भी किस्मत आपकी पलट सकती है, आपकी क्या किसी की पलट सकती है, ठीक है। और ये कहने का मुझे कोई हक नहीं है कि आपका बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो होप रखिए आखिरी समय तक, और बाकी अगर आप मुझसे कहते हैं पूछते हैं तो मैं कहूँगा कि थोड़ा मुश्किल है, ठीक है।
दोस्तों अगला कमेंट है आशुतोष प्रताप सिंह जी का। ये कहते हैं कि sir statistical assistant statistical officer का रिजल्ट कब तक आएगा? तो आशुतोष जी आपको बता दूं, अभी इस रिजल्ट के बारे में मुझे कोई ठोस जानकारी upsssc कर्मचारी के द्वारा नहीं मिल पाई है। जैसे ही मिलती है आपको तुरंत बता दिया जाएगा। बाकी फ़िलहाल अभी इसके परिणाम को लेकर कोई मेरे पास पॉजिटिव अपडेट नहीं है, ठीक है। बाकी चार पाँच दिन का वेट कीजिए, कुछ अगर अपडेट मिलता है तो आपको दे दिया जाएगा। दोस्तों अगला कमेंट है शेखर सिंह जी का। ये कहते हैं वीडियो ग्राम विकास का नोटिफिकेशन कब तक आएगा? शेखर जी आपको बता दूं, इस साल 2023 में वीडियो की कोई नई भर्ती नहीं आने वाली है, ठीक है। इसकी उम्मीद आप बिल्कुल भी ना लगाएं, क्योंकि वीपीओ की भर्ती ऑलरेडी आ चुकी है पैट 2022 के द्वारा, और जिसका एग्जाम आपको अक्टूबर में देखने को मिल सकता है। बाकी कोई नया विज्ञापन अभी upsssc के पास नहीं है, और आप ये मानकर चलिए कि 2023 में वीपीओ या वीडीओ की कोई भी नहीं नई भर्ती आयोग में से नहीं आने वाली, ठीक है। तो इस साल जो है उम्मीद बिल्कुल ज़ीरो है, ठीक है। देखिए अगला कमेंट है गौरव सिसोदिया जी का। ये कहते हैं सर आंसर की से पहले मेरे 102 राइट थे, अब 96 हैं, 26 की फर्स्ट शिफ्ट थी, क्या फाइनल सिलेक्शन हो सकता है? आ, मेरा ट्रिपल सी मई 2018 का है। देखिए ट्रिपल सी तो आपका ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। रही बात आपके स्कोर की, तो छियानवे का दोस्तों मतलब हो गया छियानवे इंटू दो, यानी कि आपके एक सौ बानवे नंबर है 26 की पहली शिफ्ट में। देखिए होप रखिए, ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल बाहर हैं, होप रखिए पूरी, ठीक है। इतना भी स्कोर कम नहीं है आपका, और बाकी परिणाम ही आपको बताएगा। और अगर आप सामान्य कैटेगरी में हैं तो देखिए थोड़ा मुश्किल है, ठीक है, थोड़ा आपका मुश्किल है। दोस्तों अब आगे बात कर लेते हैं कोचिंग वालों के द्वारा कट ऑफ गिराना हुआ शुरू। देखिए जब कोई भी परीक्षा होती है तो उस एग्जाम को होने के बाद सभी कोचिंग वालों का यही कहना होता है कि इसका कट ऑफ भैया इतना जाएगा, इतना जाएगा, इतना जाएगा, किसी का सिलेक्शन होगा ही नहीं। मतलब इतना छात्र के अंदर डर पैदा कर दो जो बिल्कुल छात्र पागल हो जाए वीडियो आपकी देखते देखते, ठीक है। और यही हाल लेखपाल के एग्जाम को होने के तुरंत बाद हुआ था। जब लेखपाल का एग्जाम हुआ था तो सभी यूट्यूबर्स थे, सभी ने यह कहा था पिचासी से कम पर सिलेक्शन किसी का होने वाला नहीं है, पिचासी प्लस वाले ही उम्मीद रखिए। और उसके बाद जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे उन सभी कोचिंग वालों का जो कट ऑफ था वो कम होता चला गया। तो यही हाल वीडियो भर्ती में हो रहा है। जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं इसकी आंसर की जारी हुई है और अभी कुछ टाइम बाद इसकी रिवाइज्ड की भी जारी हो जाएगी, तो कट ऑफ गिराना उन कोचिंग वालों ने शुरू कर दिया है। कट ऑफ गिराने का जो खेल है वो अब पूरे तरीके से शुरू हो चुका है।
जो कोचिंग वाले पहले 220 से कम पर सिलेक्शन नहीं दे रहे थे, अब वो कोचिंग वाले 190 पर भी सिलेक्शन दे रहे हैं। तो ऐसे कोचिंग वालों का, ऐसे यूट्यूब चैनल्स का कोई भरोसा नहीं कर सकते। ये केवल छात्रों के मन में भ्रम पैदा करते हैं और इनका कोई काम नहीं है। और उन सभी ने कट ऑफ को अब काफ़ी कम दिखाना शुरू कर दिया है। ठीक है, ये, ये बात आप भी देख रहे होंगे और आप भी समझ रहे होंगे, आप भी काफ़ी जगह कट ऑफ देखते होंगे, आपको फील हो गया होगा कि हाँ ये बात सही है कि अब कोचिंग वाले, यूट्यूब वाले अपनी औकात पर आना शुरू हो चुके हैं। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं ओएमआर की स्कैनिंग कब से शुरू होगी। तो भैया अगस्त के शुरुआत में ही, ठीक है, अगस्त लगने वाला है दो दिन बाद, तो अगस्त की शुरुआत में ही आपकी इसकी जो ओएमआर की स्कैनिंग है वो शुरू हो जाएगी। अब इस पर कुछ छात्रों का कहना यह होगा कि सर जब इसकी रिवाइज्ड की जारी नहीं हुई है तो इसकी ओएमआर की स्कैनिंग कैसे शुरू हो जाएगी। देखिए, रिवाइज्ड की से ओएमआर की स्कैनिंग का कोई संबंध नहीं होता, क्योंकि ओएमआर की स्कैनिंग का मतलब होता है उस हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में चेंज करना। जो आपकी ओएमआर सीट है, जो आपके आंसर्स हैं, उन उस हार्ड कॉपी से उसको सॉफ्ट कॉपी के अंदर चेंज करना, ये प्रोसेस होता है ओएमआर की स्कैनिंग का। और सॉफ्ट कॉपी में चेंज होने के बाद ही रिवाइज्ड आंसर की काम आती है और उसका जो है नंबर एक्यूरेट मापे जाते हैं। ठीक है, तो ओएमआर की स्कैनिंग से कोई संबंध रिवाइज्ड आंसर की का नहीं है। ओएमआर की स्कैनिंग पूरी हो जाने के बाद ही, जब वो सॉफ्ट कॉपी में नंबर सबके चेंज हो जाते हैं, उसके बाद ही रिवाइज्ड की से नंबर मिलाकर फाइनल अंक आपको दिए जाते हैं। और अगस्त के शुरुआत में जो है इसकी स्कैनिंग भी शुरू कर दी जाएगी। दोस्तों अगला पॉइंट है नॉर्मलाइजेशन। तो भैया मैंने आपको पहले बताया था और आज भी बता रहा हूं कि इस भर्ती में नॉर्मलाइजेशन बहुत बड़ा रोल निभाने वाला है। ठीक है, अभी कोई भी छात्र ऐसा मानकर ना चले कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा या मेरा हो जाएगा, अभी कुछ नहीं कह सकते। और देखिए, दूसरों से अगर आप कट ऑफ पूछते हो या आप ये कहते हो कि सर मेरा नंबर इतना है, सिलेक्शन होगा नहीं होगा, देखिए मैंने आपको बता दिया 195 आपका अंतिम कट ऑफ जाएगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा। अब किसका स्कोर कितना घटेगा कितना बढ़ेगा ये किसी को भी नहीं पता। ठीक है, बाकी मैंने आपको बता दिया जो छात्र सेकंड शिफ्ट में है उनको फ़ायदा मिलना तय है और अच्छा खासा फ़ायदा उनको मिलेगा। और आपको बता चुका हूँ 15 से 20 नंबर तक का फ़ायदा उन छात्रों को मिलना तय है। ठीक है, तो ये जो पॉइंट है ना, ये वाला पॉइंट, ये इस भर्ती के अंदर बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाला है। यहाँ केवल एक शिफ्ट में एग्जाम नहीं है, चार चार शिफ्ट में परीक्षा है और पेपर लेवल में काफ़ी अंतर आपने देखा भी है।
तो इस पॉइंट को याद रखिए, अगर किसी छात्र को अपना स्कोर कम भी लग रहा होगा तो वो परेशान ना हो, इस चीज़ का वेट करें। ये चीज़ जो है आपको अंदर बाहर करेगी काफ़ी छात्रों को, ठीक है। तो इसका वेट करिए, प्लस रिवाइज्ड आंसर का भी वेट, वेट करिए आप। रिवाइज्ड की भी एक बहुत बड़ा रोल निभाएगी इस भर्ती में, क्योंकि रिवाइज्ड की में हर शिफ्ट में कम से कम 8 से 10 क्वेश्चन का आपको चेंज देखने को मिलेगा, चाहे वो आंसर चेंज हो चाहे वो पूर्ण अंक हो, इतना चेंज तो होना ही होना है, ठीक है। जिस तरीके से वन दरोगा भर्ती में आपने देखा होगा ना कि 8 प्रश्नों पर पूर्ण अंक दिए गए थे और 3 प्रश्नों का आंसर चेंज हुआ था, और ये 8 प्रश्न दोस्तों ऐसे थे, इनमें से इनमें कोई ज़्यादा मिस्टेक नहीं थी, केवल थोड़ी थोड़ी मिस्टेक थी। और यूपी ट्रिपल एस सी ने क्या किया, 8 प्रश्नों पर सभी को पूर्ण नंबर दे दिए, मतलब यानी कि भर्ती को फंसाने का जो मैटर था वो सारा खत्म कर दिया। तो रिवाइज्ड आंसर की भी काफ़ी अच्छा रोल निभाएगी इस भर्ती में। अब जो छात्र पहले उन प्रश्नों को सही मानकर चल रहे होंगे, हालांकि उनके सही हो जाएंगे, लेकिन जिन छात्रों के वो क्वेश्चन गलत होंगे जिन पर पूर्ण अंक मिलने वाले हैं, तो उनको पूरा फायदा इस भर्ती में मिलेगा। वो छात्र हाई नंबर वालों के नज़दीक आएंगे, तो काफ़ी बड़ा रोल, रोल होगा रिवाइज्ड की का भी। तो रिवाइज्ड की प्लस नॉर्मलाइजेशन अभी काफ़ी बाकी है इस चीज़ में, तो बिल्कुल वेट करिए आप और थोड़ा धैर्य रखिए, आपको सारी स्थिति रिवाइज्ड की के बाद देखने को मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आज का वीडियो। और किसी भर्ती को लेकर जो जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।